हेलो फ्रेंड, मैं हूँ Shivani Mishra. स्वागत है आप सभी का Designpur में। आज बैक ब्लाउज डिज़ाइन बताएंगे। तो ब्लाउज की लंबाई चौदह इंच रखे हैं, शोल्डर की चौड़ाई छः इंच है, आर्मोल की लंबाई छः इंच रखे हैं। ब्लाउज का साइज़ अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। तीन इंच की चौड़ाई तो गले की मार्किंग कर देंगे। नीचे के साइड भी तीन इंच की चौड़ाई पे मार्क करके दोनों मार्क को बिल्कुल बराबर में लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब गले की लेंथ लेंगे तो आप वीडियो में देख लीजिए, मैं गले की लंबाई साढ़े दस इंच रख रही हूँ। साढ़े दस पे मार्क करके बिल्कुल बराबर लाइन को हम ड्रॉ कर देंगे। तो मैंने गले की देखिए मार्किंग कर दिया। अब डिज़ाइन का मार्क करेंगे तो आप वीडियो में देखिए मैं कैसे मार्क कर रही हूँ, सेम इस तरीके से मार्किंग कर दीजिए। अब जैसे मार्किंग सेम ऐसे ही कटिंग भी करेंगे। तो मैंने मार्किंग के ऊपर से सेम देखिए कटिंग कर दिया। बीच का पार्ट निकाल देंगे। हमारा देखिए दोनों पार्ट कट चुका है। ब्लाउज़ का कपड़ा लिए हैं, इसकी भी कटिंग सेम ऐसे ही कर देंगे। तो देखिए मैंने ब्लाउज़ की बिल्कुल अच्छे से कटिंग कर दिया। ऊपर का पार्ट हम रखेंगे, नीचे का पार्ट साइड कर दिए। ऊपर के पार्ट को हम ज्वाइंट करेंगे। तो अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर करते देखिए मैं कैसे स्टिचिंग कर रही हूँ, ऐसे पूरे पार्ट्स को हम स्टिच कर देंगे। तो मैंने देखिए इसको अच्छे तरीके से पूरा स्टिच कर दिया। इसी तरीके से दूसरे साइड से भी स्टिचिंग कर लेंगे। तो मैंने दोनों साइड से अच्छे से इसको स्टिच कर दिया। ऐसे दूसरा पार्ट भी हम स्टिचिंग कर देंगे। तो दोनों पार्ट अच्छे से स्टिच हो चुका है, इनको साइड करते हैं और नीचे का पार्ट लिया है मैंने, इसको बराबर में फैला दिए हैं। अब एक सिलाई लगा के इसकी पूरी ऑलराउंड स्टिचिंग कर लेंगे। तो मैंने देखिए कम्प्लीटली इसको अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर दिया। अब इस पर पाइपन करना है तो इसको साइड करते हैं। और पाइपन का मैंने ये पट्टी ली, स्ट्रेचेबल है क्योंकि मैंने क्रॉस में कटिंग किया था इसको। इसको देखिए एक साइड से हम डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई लगाते हुए इसकी पूरी स्टिचिंग कर देंगे। तो मैं पाइपन का पट्टी कैसे बना रही हूँ आप वीडियो में देख रहे हैं, सेम ऐसे बनाइएगा। तो मैंने देखिए पाइपन की पट्टी कम्प्लीटली पूरा बना दिया है। अब इसको हम साइड करते हैं और डिज़ाइन बनाए हैं जो उसको ले लिए हैं। अब इसके साइड से देखिए पहले हम पट्टी को बिल्कुल बराबर में स्टिचिंग करेंगे। तो आप वीडियो में देख रहे हैं मैं कैसे स्टिचिंग कर रही हूँ, ऐसे बराबर में स्टिचिंग कर दीजिएगा।
तो मैंने देखिए पाइपन के फैब्रिक को बिल्कुल अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर दिया। अब इसका हम पाइपन बनाएंगे तो राउंड करते हुए आप वीडियो में देखिए मैं कैसे इसका पाइपन बनाऊंगी, सेम इस तरीके से पाइपन बनाइएगा। तो पाइपन को हम बनाते हुए एक सिलाई लगा के पूरी स्टिचिंग करें, ऐसे कर दीजिएगा। तो मैंने देखिए पूरा पाइपन कम्प्लीटली बना दिया। अब इस पर लेस की स्टिचिंग करेंगे। तो ये मैंने लेस लिया, लेस को बिल्कुल बराबर करते हुए हम पूरे इस पर स्टिचिंग कर देते हैं। तो लेस की एक साइड से स्टिचिंग हो चुकी है, दूसरे साइड से भी करें, ऐसे कर दीजिएगा। तो ये लेस मैंने कम्प्लीटली पूरा स्टिच कर दिया। ऐसे दूसरा पार्ट भी बनाएंगे। तो मेरा ये दूसरा पार्ट भी कंप्लीट है। इन दोनों को साइड करते हैं और नीचे का पार्ट मैंने ये लिया, इसके पहले जहाँ से राउंड है बीच में वहाँ से पाइपन करेंगे। तो पाइपन की पट्टी देखिए स्टिच कर रहे हैं, ऐसे कर दीजिएगा। तो मेरी ये पाइपन की पट्टी स्टिच हो चुकी है। अब इसको बस बनाना है पाइपन। तो आप देख लीजिए, पहले हम इसको थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे और फिर राउंड करते हुए इसको पाइपन बना के एक सिलाई लगा के पाइपन की पूरी स्टिचिंग कर लेंगे। तो मैंने पाइपन देखिए पूरा कम्प्लीटली बना दिया। अब इस पर भी लेस की स्टिचिंग करेंगे। तो लेस ले लेते हैं और लेस को बिल्कुल बराबर करते हुए गले पे देखिए स्टिच कर रहे हैं। सेम इस तरीके से लेस की स्टिचिंग कर दीजिएगा। एक साइड से लेस की स्टिचिंग हो चुकी है, दूसरे साइड से भी ऐसे देखिए कर दिया है। मेरे लेस बिल्कुल अच्छे से स्टिच हो चुका है। अब हम दूसरा पार्ट जो ऊपर के साइड का बनाया है उस पार्ट को लेंगे और इसके साथ में ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए मैंने ये पार्ट ले लिया है। अब इन दोनों को बिल्कुल बराबर में रखते हुए एक सिलाई लगा के पूरी इसकी स्टिचिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से हमारा ज्वाइंडर यहाँ से हार्ड स्टिचिंग कर दीजिएगा तो हमारा ज्वाइंडर नहीं ओपन होगा। दूसरा पार्ट भी ज्वाइंट कर देंगे। तो हमारा दूसरा पार्ट भी ज्वाइंट है। अब नीचे के साइड से ट्रक्स की स्टिचिंग करेंगे, अच्छे से माप लेते हुए दोनों साइड से ट्रक्स को स्टिच कर देते हैं। तो दोनों साइड से टक्स स्टिच हो चुका है, देख लीजिए। हम नीचे के साइड से फैब्रिक ज्वाइंट करे हैं। अब इस फैब्रिक को डबल फोल्ड करेंगे और ब्लाउज के साथ में ज्वाइंट करते हुए पूरा फैब्रिक को स्टिचिंग कर देते हैं।
तो मैंने देखिए नीचे के साइड से पूरा स्टिचिंग कर दिया है। मैंने ब्लाउज़ को देखिए पूरा कम्प्लीटली स्टिच कर दिया है। नीचे के साइड से इस पर डिज़ाइन करेंगे तो इसको साइड करेंगे और मैंने देखिए बुकरम ले लिया है। बुकरम के ऊपर हम डिज़ाइन का मार्क करेंगे। तो जैसे मैं मार्क कर रही हूँ सेम इस तरीके से मार्किंग कर देंगे और सेम ऐसे ही कटिंग कर दीजिएगा। अब इसकी जैसे देखिए मार्किंग सेम ऐसे ही कटिंग कर रहे हैं। इसी तरीके से हम बहुत सारे तीन इसके पार्ट्स और बनाएंगे। टोटल तीन पार्ट्स मैंने देखिए इसके बनाए हुए हैं। अब इसको हम फैब्रिक के साथ में जॉइंट करेंगे। तो फैब्रिक मैंने ले लिया है, फैब्रिक के बराबर में इसको रख देते हैं पूरा और एक सिलाई लगा के पूरा हम डिज़ाइन को अच्छे तरीके से जॉइंट कर देंगे। उससे पहले आयरन से आप इसको पेस्टिंग कर लीजिएगा। तो देखिए मैंने सिलाई लगा के इसको जॉइंट पूरा कम्प्लीटली कर दिया है। अब इसकी हमें पूरा ये कटिंग कर देंगे। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक पूरा कट करके जैसे निकाले ऐसे सबका निकाल देंगे। तो मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक पूरा कटिंग करके निकाल दिया। अब इस पर हमें लेस की स्टिचिंग करनी है तो हम एक डिज़ाइन लेंगे और लेस को लेते हैं। लेस को इसको पूरे साइड से पूरा स्टिचिंग कर देते हैं। तो मैंने जैसे इस लेस को देखिए स्टिच करके देखा है, ऐसे जो दो बच्चे हुए उन पर भी सेम ऐसे ही बना देते हैं। तो ये मेरा कंप्लीट ऐसे पूरा बना देंगे। अब मैंने देखिए ब्लाउज़ लिया है, ब्लाउज़ के नीचे के साइड से वही डिज़ाइन स्टिच करेंगे जो हमने बनाया हुआ। देखिए मिड का मैंने मार्किंग कर दिया है। अब मिड से बिल्कुल डिज़ाइन को रखते हुए हम स्टिचिंग करेंगे। तो आप वीडियो में देखिए मैं कैसे इस डिज़ाइन को स्टिच कर रही हूँ, सेम ऐसे आप भी डिज़ाइन को पूरा स्टिचिंग कर दीजिएगा। तो मैंने देखिए पूरा डिज़ाइन अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर दिया है। अब इसको डेकोरेट करेंगे। तो मैंने देखिए कैसे डेकोरेट किया, ऐसे कर दीजिएगा। तो मेरी ये ब्लाउज डिज़ाइन बिल्कुल कंप्लीट है। अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नए वीडियो में नए डिज़ाइन के साथ जो ऐसा ही ब्यूटीफुल और सिंपल हो। Thanks for watching, bye bye.